राव गोपाल सिंह खरवा के बारे में अब अध्ययन करेंगे। इससे पहले हमने बाकी जितने भी क्रांतिकारी थे उनके बारे में हमने अध्ययन कर दिया था और अब हम देखने जाएंगे राव गोपाल सिंह खरवा, उनकी जो क्रांतिकारी गतिविधियां हैं, उनके द्वारा किए गए महत्वपूर्ण घटनाएं, योजनाएं आदि के बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो खरवा ठिकाना ये अजमेर राज्य के अंदर पड़ता है, जो उस समय का अजमेर जो केंद्र शासित प्रदेश है उसमें खरवा नामक एक स्थान है, वहाँ ठिकाने के क्या हुआ करते थे, ये ठाकुर को हुआ करते थे। इनका जन्म अठारह सौ बहत्तर के अंदर हुआ था। अब देखो इनके जन्म के बाद में इनकी जो शिक्षा दीक्षा है वो मेयो कॉलेज के अंदर हुई, लेकिन फिर भी बड़े आश्चर्य की बात है कि ये क्या हुए थे उस समय आर्य समाज की विचारधारा उससे बड़े ही प्रभावित थे। और बाद में एक संत ज्ञानानंद जी हुए थे जिन्होंने बंगाल के अंदर जो एक भारत धर्म महामंडल नामक का आयोजन किया था, इसमें जो rajasthan से धर्म महामंडल के एक शिष्टमंडल के सदस्य के रूप में गोपाल सिंह खरवा जी कहाँ गए थे, बंगाल गए थे। और यही इनके जीवन का बड़ा ही टर्निंग पॉइंट साबित हुआ था, क्योंकि यहाँ उनका संपर्क क्रांतिकारियों से हुआ था। कौन से क्रांतिकारी? रास बिहारी बोस, सचिंद्र नाथ सान्याल आदि जैसे क्रांतिकारियों से इनका यहाँ पर क्या हुआ था, संपर्क स्थापित हुआ था। और वहीं से गोपाल सिंह जो खरवा है वो क्रांतिकारी जो पथ है उस पर आगे बढ़ते हैं। अब इन्होंने देखो क्या किया, उन्नीस सौ सात में इन्होंने अजमेर के अंदर राजपूताना छात्रावास की स्थापना की थी। जैसे जो अर्जुन लाल सेठी ने जयपुर के अंदर जो वर्धमान विद्यालय की स्थापना करके क्रांतिकारियों को प्रशिक्षण प्रदान किया था, वैसे ही गोपाल सिंह खरवा ने भी इस राजपूताना छात्रावास के माध्यम से ऐसे बच्चों को इसमें भरा जो आज़ादी के लिए कुछ कर सके, क्रांति के लिए जिनको क्या कर सके, तैयार कर सके। तो ऐसे ही छात्रों को यहाँ इस छात्रावास में क्या दिया जाता था, एडमिशन दिया जाता था और उन्हें क्रांति के पथ पर चलाने के लिए तैयार किया जाता था। अब देखते हैं इनकी क्रांतिकारी गतिविधियां कौन कौन सी गतिविधियों के अंदर इनका नाम आया। तो राव गोपाल सिंह का नाम दिल्ली षड्यंत्र के, जो हम कई बार जो पीछे हम पढ़ चुके हैं, तो दिल्ली षड्यंत्र केस के अंदर भी इनका नाम आया था, जिसमें लॉर्ड हार्डिंग पर क्या फेंका गया था, बम फेंका गया था, इसमें भी नाम सामने आया था। उन पर भी आरोप लगाया गया कि वे जोधपुर और नसीराबाद के निचले स्तर के राजपूतों के बीच में ब्रिटिश विरोधी भावनाएं फैला रहे हैं। अब देखो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। जब इसमें आया, हालांकि दिल्ली षड्यंत्र केस के अंदर उनका इतना कुछ जो प्रमाण नहीं मिले, लेकिन बाद में इनका कहा कि भाई जोधपुर और जो नसीराबाद के जो राजपूत सैनिक है जो फौज में भर्ती है, उन सैनिकों को भड़का रहे हैं अंग्रेजी राज के विरुद्ध, यानी उनको भड़का करके ब्रिटिश राज के विरुद्ध उकसा रहे हैं विद्रोह के लिए। तो इसके ये भी इन पर आरोप लगाया गया और दोनों ही कार्रवाइयों में उन पर आरोप क्या हो सके, सिद्ध नहीं हो सके, क्योंकि ऐसा कोई प्रमाण नहीं मिला जिसके अंदर ये सिद्ध हो सके कि यहाँ के राजपूत जो सैनिक है उनको क्या कर रहे हैं, ये ब्रिटिश राज के विरुद्ध भड़का रहे हैं।
लेकिन इतना सब हो जाने के बाद भी जो डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट की धारा तीन के अंतर्गत क्या किया गया था, उन पर मुकदमा चलाया गया था और उसका मुकदमा चला करके फिर उनको का कुछ समय के लिए गिरफ्तार भी कर लिया गया था। आगे देखेंगे अब इनकी महत्वपूर्ण घटनाएं, जैसे कोटा के जो साधु हत्याकांड के में भी संदेह में घेरे थे। कोटा के साधु जो प्यारेलाल थे उनके हत्याकांड के अंदर भी इनके ऊपर संदेह था कि उनकी हत्या के अंदर गोपाल सिंह जो खरवा है वो भी शामिल थे। इसके अलावा इन्होंने केसरी सिंह बारहठ के साथ मिलकर के इन्होंने जो वीर भारत सभा है इसकी की स्थापना की थी। इसकी स्थापना करने वाले कौन थे? गोपाल सिंह खरवा, केसरी सिंह बारहठ और अर्जुन लाल सेठी। इन्होंने मिलकर के वीर भारत सभा की स्थापना की। वीर भारत सभा क्या थी? rajasthan के अंदर जो अखिल भारतीय स्तर पर जो अभिनव भारत नामक सभा थी उसी का उसी की एक क्या थी संस्था थी जो rajasthan के अंदर क्रांतिकारी गतिविधियों को क्या कर रही थी, संगठित कर रही थी। तो देखो इधर जो भारत के जो टॉप लीडर्स थे जैसे रास बिहारी बोस, सचिंद्र नाथ सान्याल, ये अंग्रेजों को प्रथम विश्व युद्ध के अंदर फंसा दे करके भारत में क्या करते थे, क्रांति करने की योजना बनाई, क्योंकि इनका मानना था कि इस समय जो सारी फौज है वो क्या है अंग्रेजों की और जो भारतीय राजाओं की वो बाहर है। तो ऐसी स्थिति में उन्हें क्या करना चाहिए, क्रांति करके अंग्रेजों को बाहर से बाहर खदेड़ देना चाहिए। तो इस क्रांति की जब योजना प्रथम विश्व युद्ध के दौरान किसने बनाई थी, रास बिहारी बोस ने सशस्त्र यानी हथियारों के बल योजना बनाई, जिसमें खरवा को rajasthan में क्रांति का क्या किया गया था, दायित्व सौंपा गया था। यानी इसके अंदर जो rajasthan का क्षेत्र है, वैसे हमने वीर भारत सभा देख ली जो कि एक गुप्त सैनिक संगठन था और इसके माध्यम से भी इनको कार्य किया गया था। हालांकि इसके संस्थापक मुख्य रूप से ठाकुर केसरी सिंह बारहठ थे, लेकिन जो प्रमुख जो व्यक्तित्व इसमें थे वो राव गोपाल सिंह खरवा ही थे। तो इन्होंने यहाँ पर मिलकर के आस पड़ोस के जो राजपूत सैनिक थे और भी थे उनको क्या किया, क्रांतिकारी रास्ते पर लाने का काम किया था। किंतु योजना क्या हो गई, देखो विफल हो गई। यानी जो गोपाल सिंह जो खरवा है, गोपाल सिंह खरवा ने क्या किया, गोपाल सिंह खरवा का जो राजपूताना के जो राज दरबार है, राज घराने, उनसे प्रत्यक्ष संपर्क था। तो उन्होंने इस क्षेत्र के अंदर रास बिहारी बोस ने जो भूप सिंह है उसके साथ में मिलकर के क्या किया था, यहाँ पर क्रांति को सफल करने का प्रयास किया था। इसी के लिए रास बिहारी बोस ने भूप सिंह को कहाँ पर भेजा था, अजमेर भेजा था। और अजमेर जाकर के ये कहलवाया था वहाँ जाकर के क्या की जाए, आप जो राजपूताना की जो पुरानी जो तोड़ेदार हेनरी मार्टिन जो बंदूकें हैं और कारतूस खरीद। अब देखो ये क्या था, अंग्रेज सरकार इसमें नई जो राइफल लाई रही थी, इसी कारण पुरानी जो तोड़ेदार बंदूकें थी है हेनरी मार्टिन वो नीलाम कर रही थी। तो इसको इन्होंने कहा कि क्रांति के लिए क्या किया जाए, इनको एकत्रित कर लिया जाए। और संपूर्ण भारत के अंदर क्रांति करने की तिथि एक फरवरी 1915 रास बिहारी बोस ने क्या की थी, निश्चित की थी। तो यहाँ ये काम भूप सिंह जी बड़ी अच्छी तरीके से कर रहे थे, जिनके साथ में समन्वय कौन कर रहे थे, गोपाल सिंह खरवा कर रहे थे। लेकिन देखने वाली ये बात है कि जब ये क्रांति करने के लिए तैयार थे, सब कुछ योजना थी, लेकिन इनके अपने ही भेदिए के कारण क्रांति की योजना क्या हो गई, विफल हो गई। तो इस कारण यहाँ पर rajasthan के अंदर भी गोपाल सिंह जो खरवा है उनको भी क्या करना पड़ा था, बड़ी समस्या का सामना। ये यहाँ पर क्रांति की शुरुआत नहीं कर पाए थे। हालांकि इन्हें क्रांति करने की जिम्मेदारी दी गई थी गोपाल सिंह खरवा को और भूप सिंह को, जो ब्यावर, नसीराबाद आदि rajasthan के अलग अलग इलाके इनको बांटे गए थे, लेकिन योजना विफल हो जाने के कारण ये rajasthan के अंदर भी क्या हुई थी, ये योजना सफल नहीं हो पाई थी। अब जब ये जंगलों के अंदर इस क्रांति की तैयारी कर रहे थे, उसी समय इनको क्या कर दिया, सरकार ने आकर के घेर लिया और इन्हें 24 जून 2015 को सरकार के आदेशानुसार इन्हें टाटगढ़ में जाकर रहना पड़ा। हालांकि इन्होंने, अ, प्रत्यक्ष गिरफ्तार होने, आत्मसमर्पण करने की बजाय इन्होंने अंग्रेजों से क्या किया था, आमना सामना करने का निश्चय किया था। लेकिन बाद में समझौता हो गया, कह दिया कि भाई आपको नज़रबंद रखेंगे, आपको गिरफ्तार नहीं करेंगे और आपको बंदी जैसा हम नहीं रखेंगे, काफ़ी सारे आपको छूट देंगे, घोड़े अस्त्र शस्त्र आपके पास होंगे, आप शिकार कर सकोगे। ऐसी काफ़ी बातें थी जब टाटगढ़ जेल के अंदर ले जाकर ले गए। लेकिन 10 जुलाई 1915 को इन्हें वहाँ से भाग निकलना पड़ा। अब भागना क्यों पड़ा, क्योंकि बाद में जो रास बिहारी जी बोस है, इनका नाम जो विभिन्न जो घटनाएं थी, क्रांतिकारी घटनाएं, उसमें भेदियों द्वारा जो सरकारी गवाह बन गए थे उनके द्वारा ले लिया गया था। तो उनके द्वारा इनका जब नाम लेने के कारण ही इनको क्या करना पड़ा था, यहाँ की जो जेल तोड़ करके वहाँ से क्या करना पड़ा था, भागना पड़ा था। भागने के बाद हालांकि उनको क्या कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया, क्योंकि जब वो भाग करके आगे जा रहे थे इसी अजमेर वाले इलाके के अंदर थे और एक जो महत्वपूर्ण इलाका था जो जैसे सलीमाबाद, जो सलीमाबाद जब पहुँचे वहाँ से हाँ, जब ये सूचना अंग्रेज इनके पीछे पीछे भागे हुए आ रहे थे, उसी समय ये सूचना किसको मिलती है, जो भूप सिंह को मिलती है। हालांकि भूप सिंह जो उस समय विजय सिंह पथिक के नाम से प्रसिद्ध हो चुके थे और सलीमाबाद में इनकी जो मदद के लिए आते हैं, जो ऊँटों पर सवार होकर वहाँ से पहुँचते हैं, लेकिन इससे जब तक भूप सिंह पहुँचते इससे पहले ही गोपाल सिंह क्या करते हैं, कुछ शर्तों के साथ में अंग्रेज सेना और उनके अधिकारियों के साथ में क्या कर लेते हैं, आत्मसमर्पण कर लेते हैं। यानी अंग्रेज यहाँ फिर आत्मसमर्पण करने के बाद अंग्रेज इनको क्या कर लेते हैं, गिरफ्तार कर लेते हैं। और गिरफ्तार करने के बाद इनकी जागीर भी छीन ली जाती है और 1920 के अंदर जाकर के इन्हें क्या किया जाता है, बाद में रिहा किया जाता है। तब तक इन्हें क्या ले रखा जाता है, नज़रबंद रखा जाता है। और 1920 में इन्होंने जेल से छूटने के बाद में ये अपने रचनात्मक कार्यों में संलग्न हो गए, इन्हें रचनात्मक कार्यों में लग गए। बाद में किसी प्रकार की इन्होंने ऐसी क्रांतिकारी गतिविधियां नहीं की और फाइनल रूप से जाकर के 1956 में इनका क्या हो गया, देहावसान, यानी इनकी मृत्यु हो गई थी। तो ऐसे बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्तित्व थे जिनका कार्य था rajasthan के अंदर क्रांति की ज्वालाएं भड़काना और rajasthan के अंदर जो क्रांति करने का संपूर्ण दायित्व इनके ऊपर था और इस दायित्व को इन्होंने बेखूबी निभाया था। हालांकि जो राष्ट्रीय स्तर पर क्रांति असफल हो गई, पंजाब के अंदर जो इनका भंडाफोड़ हो गया, तो इसी कारण यहाँ पर ये क्रांति नहीं कर पाए थे। तो कैसा लगा ये प्रयास कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।